मीठा सबको अच्छा लगता है, खास दोर से जो बच्चे हैं उन्हें बड़ा अच्छा लगता है, तो मीथी कैनपीज बनाते हैं, कैनपीज वैसे तो फ्रेंच वर्ड है, नॉमली ब्रेड के उपर रखके कुछ डेकोरेटिव चीजें बनाई जाती है, बड़ा दिखने में मुझे चाहिए थोड़ी क्रीम, यह वाइट चॉकलेट, यह ले लेते हैं, वैसे इसके अंदर जो चॉकलेट है, वो सिरफ इसके फैट के रूप में रहती है, जो कोको बीन्ज होती है, जिससे चॉकलेट बंती है, उसमें जो चॉकलेट है, वो एक तो कोको मास होता है और तो ये जो मिल्क चॉकलेट है ये बनता है कोको बटर से और उसके साथ साथ मिल्क एंड शुगर तो इसलिए ये ब्राउन नहीं दिखती है और अब इसके अंदर जरा थोड़ा कॉफी भी डाल देते हैं ये मेरे पास कॉफी जिसको पानी के अंदर घोला था ये कॉफी इसके अंदर धेर सारी डल गई बहुत बढ़िया ये सब तयार हो गया अब क्या करना है तो ये जो क्रीम है इसमें चीनी डाल कर इसको फैंटना है ये फैंट लेते हैं चलिए एक क्रीम फिट गई और ये क्रीम अच्छी तरह से हमने फैंट ली ये जो है हमारे पास कॉफी और चॉकलेट ये ये अच्छी तरह से मिक्स कर लिया इसको मैं निकाल लेता हूँ ये चन्नी कॉफी के साथ में ये क्रीम और इसको हमने च्छान लिया अब ये जो दोनों चीज़ें इसको ठंडा होने के लिए फ्रिज में रख देते हैं फिर मिक्स करना है लेकिन अभी नहीं ये यहाँ पर मैंने चॉकलेट स्पॉंज लिया हूँ है बजार में बना बनाया आप ले सकते हैं थोड़ा डाक चॉकलेट वाले लें तो बहुत बढ़िया रहेगा और इसके बाद इसको हमने काटना है जरा इसके पीसेज काट लेते हैं हमने बहुत जादा मोटा नहीं ब इस तरह से चाहिए तो थोड़े से ये शेप में वे देखिए ये भी गोली है आप चाहिए तो बच्चों को पसंद आने वाला हाट शेप भी ले सकते हैं ये काट लिया ये देखिए और इसके बाद हमारे पास जो हमने क्रीम फैंटी थी और उसके साथ साथ जो चॉकलेट कॉफी क्रीम उसको पकाया था फ्रिज में रखा है निकाल लेते हैं अब ये इस क्रीम के अंदर इसको मिक्स करते हैं अच्छी तरह से मिक्स कर लिया लेकिन अभी थोड़ा जादा पतला है ये तो इसको हम ठंडा होने के लिए रख देते हैं हाँ बस अब ये इसका जो रं जैसे मैंने आपको बताया है यह सेट हो जाती है तो उससे पहले कि यह सेट हो हमें एक काम करना है कि यह जो है इस पे यह डाल देना है थोड़ा और इससे क्या होगा? यह मौइस्ट भी होगा और उसके साथ साथ इसमें चॉकलिट का रिच टेस्ट आ जाएगा. अब यह जो है बढ़िया नाइस एंड मॉइस्ट अब इसको फिनिश करने के लिए जो हमने क्रीम के अंदर बाकी साथी चीज़ें मिक्स करके रखी हुई है वो इसको पर लगाएंगे थंडा होना चाहिए लेकिन बहुत जादा भी नहीं जहां यह ठीक है अब क्या करना है इ इस पाइपिंग बैक के अंदर कॉफी के फ्लेवर वाला एक तरह से कॉफी का मूज है यह यह ले लिया और बहुत बढ़िया यह लेकर अब इसमें आप इसको इस तरह से डाले या इस तरह से मर्जी आपकी है यह लिये और इसके बाद इसकी थोड़ी सी गारनिश कर देते यह पतले पतले चौकलेट के ट्राइंगल सिलिकॉन शीट पे चौकलेट को मेल्ट करके फ्रिज में रख दें काटें बस और इसके बाद इसको थोड़ा ठंडा करके फिर इसी तरह से परुसें भ protection का मूज है तो कॉफी के साथ बढ़ा अच्छा लेगा, पैसे एक चीज़ बताओं, कॉफी दुनिया की सेकंड मोस्ट भिकने वाली कमोडिटी है, सबसे ज़्यादा क्या चीज़ भिकती है, तेल, उसके बाद कॉफी, मजा लीजिए, कॉफी मूस कैनपेस का,